दोस्तों आप सभी वॉलिवूट इंडेस्ट्री के बाश्या खान यानी कीस अभिनेता शारू खान के लाडले बेटे आरन खान को तो काफी अच्छे से जानते ही होंगे जो हाल ही में अपने दोस्तों के साथ बॉंबई की क्रूज में चल रही प्रेव पार्टी में ड्रक्स दा सेवन करने उन्हें बेचने और खरीदने के आरोप में एंसी वी द्वारा आरेस्ट की गए हैं जिस वज़े से ये सोशल मीडिया पर सुर्खियों का हिस्सा बने प्रदार को बेहत खूबसूरती से परदे पर पेश करते हुए नजर आये थे जिस वज़े से दर्शक इनके हर एक फिल्मों को देखना काफी जादा पसंद करते हैं जो अब जल्द ही वॉलिवुट की फिल्मों में भी नजर आने वाले हैं यू तो ये दोनों एक दूसरे जो की काफी common है तो दोस्तों दोनों के बीच में क्या connection है दोनों एक दूसरे के क्या लगते हैं इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं अगर आप भी जानना चाहते हैं इन दोनों की बीच में क्या connection है तो आप हमारे साथ इस वी का हिस्सा बने हुए हैं क्योंकि लोगों को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि ये ड्रक्स जैसी बेकार्ची जों का सेवन करते हैं इसलिए तो इनके ड्रक्स के इस मामले में अरस्ट हो जाने की वज़े से ये लाइम लाइट का हिस्सा बने हुए हैं तो वहीं दूसरी तरफ South industry के मशूर अभीनेता यश भी किसी से कम नहीं है जिन्होंने फिल्म इंडिस्ट्री को राजा हुली लुप की Mr. and Mrs. रामचारी जैसी कई सुपर हिट फिल्में दी है और इन फिल्मों की वज़े से ही काफी जादा famous होए हैं जिसके दम पर इन्होंने अपना मुकाम सिर जिसमें भाई-भाईकार connection है जी हां शारु खान के नवाबजादे आरेन खान अबनीता को अपने बड़े भाई की तरह मानते हैं जो इनकी एक्टिंग और एक्शन को काफी जादा पसंद करते हैं जिस वज़े से ये वॉलिवूड इंडिस्री में आकर इन्हीं की तरह बन यश की तरह ही करेंगे क्योंकि उन्हें इनकी हर एक फिल्में काफी जादा पसंद होती जिस वज़े से ये इनको अपने बड़े आइडियल्स और बड़े भाई की तरह मानते और सम्मान देते हैं इसी वज़े से अब नेता यश आरन को अपने छोटे भाई की तरह प्यार और सम्मान देते हैं जो इनकी हर एक छोटी बड़ी चीजे में सपोर्ट भी करते हैं तो दोस्तों आपको इन दोनों की कनेक्शन के बारे में जानकर क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूड इंडस्री से चूड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें